नमस्कार दोस्तों, मैं डाक्टर उमा संकर सिंग, मेरे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है मित्रों, हेडिंग है, बेहत पौश्टिक होता है सरसो का साग मित्रों जो सरसो का साग होता है वो कितना पौश्टिक होता है इसके बारे में आज हम आपको बताने जा रहा है मित्रों ये आपके खेतों में मिलता है आप इसको देखिए और उसको आप यूज करिए बहुत ही ज़्यादा पौश्टिक होता है जितना आप सोचते हैं कहीं उससे भी बहुत ज्यादा तो मित्रों पॉश्टिक तत्तों से भरपूर होता है सरसो का साग मित्रों ये जो है कि एक डाइटीसियन इसके बहुत ही मतलब इसके रिसर्च किये है रिसर्च करने के बाद उन्होंने देखा कि 100 ग्राम साग में यानि कि 100 ग्राम साग जो होता है उसमें 30.35 कैलोरी एनर्जी मिलती है इसके साथ ही कार्बो हाइडरेट 2.41 ग्राम, कैल्सियम 101.91 मिली ग्राम, जिंक 0.68 मिली ग्राम, बिटामिन C 60.32 मिली ग्राम, आयरन 2.84 मिली ग्राम, मित्रों आयरन बहुत ही महत्पूर्ण चीज है जो कि इसमें 2.84 मिली ग्राम मिल रही है प्रोटीन इसमें 3.52 ग्राम, टोटल फैट 0.51 ग्राम, यानि फैट की मात्रा बिल्कुल कम है जो कि बहुत एच्छी बात है मित्रों फासफोरस 7,71 यानि की 1.62 मिली ग्राम, इसमें बीटा कैरोटीन, मित्रों 2649 IQ, बिटामिन B9 110 मिली ग्राम, मात्रा में पाये जाते हैं मित्रों इतनी अच्छी, भरपूर और इतना पौश्टिक, इतनी चीजें एक जगह मिल जाएं, यानि की सरसो का साग आप भी यूज करिए, जिससे की बहुत ही अच्छा रिस्पांस और आपके स्वास्त के लिए बहुत ही अच्छा होता है तो मित्रों, इसको जो है, मैं एक चीज और जानिये, सबसे खोबसूरज चीज है, मिट्टी की हंडी में बनता था स्वादिश्ट साग, यानि की जो मिट्टी का बरतन होता है, ग्रामित छेत्रों में मिट्रु बनाया जाता था पहले, आज की डेट में तो नहीं बनाया ज परिसर्च किया है किसी समय कच्ची मिट्टी के बने चूले में लकडी की आंज पर मिट्टी की हांडी में सरसो का साग बनाय जाता था समय में तेजी से बदलाव और मिट्टी हांडी, कच्चे चूले वो लकडी की आज का प्रचलन तकरीबन खतम हो गया अब तो गैस पर कुकर में बने सागों का वो पुराना स्वाद नहीं रहा महिलाएं भी अब सरसों का साग बनाने में अधिक समय लगने की वज़त से कतराती है आगे लिख रही हैं सरसों का साग पौश्टिक गुणों का खजाना है इसके सेवन से अच्छी खासी एनरजी सरीर को मिलती है इसके सेवन से सरीर में खून वा कैलसियम की कमी दूर होती है यह लीवर और खून की सफाई करता है हाई फाइबर युक्त होने की वज़़ा से पेट को भी साप रखता है बड़े हुए कोलेस्टराल वारे मरीजों के लिए यह लाबदायक है मित्रों यह बहुत ही लाबदायक है इसके साथ साथ और पंक्तिया है सर्दियों में सर्सों के साख का सेवन न केवल स्वाद के मामले में लज़़त दार है बलकि सेहद से जुड़े कई फायदे से भी भरा है इसमें मौझूद विटामिन्स, मिनरल्स, फायवर्स और प्रोटीन इसे बेहद फायदे मंद बनाते हैं पूरे भारत में खास कर पंजाब में तो या मक्के की रोटी के साथ बहुत ही चाव से खाय जाता है मित्रों ये सर्दी जुखाम से लेकर हिरदय रोगों और कैंसर की खत्रे तक को भी कम करता है मित्रों इतने गुड़ हैं इसमें आप इसको यूज करिए आपके लिए भी बहुत ही फायदे मंद रहेगा क्योंकि मित्रों अब समय आ रहा है कुछ दिनों बाद सर्दों का पौधा मिलने लगेगा आप खेतों से लाइए और उसका साग बनाइए कम से कम रोज नहीं तो दो-तीन दिन या चार दिन पर बनाके एक बार आवसे खाये मित्रों ये सरसों का पौधा इतना कमाल का और पवस्टिक सरसों के पौधे से जो बनता है साग उसको खाएं आपके सेहत के लिए बहुत ही फायदे मंद हैं आने की असिमित फायदे हैं मित्रों तो मेरी बस यही गुजारिस है कि यहाँ इसको यूज अवस्टिक करिएगा धन्यवाद मेरे इस चैनल को लाइक और शेयर भी कर लिजिए उसके साथ सब्क्राइब अवस्टिक कर लिजिए ताकि मैं जो भी वीडियो बनाऊँ आपको आसानी से मिल जाए तो मित्रो और फिर जाए हिंद धन्यवाद